Hello friends, law lecture में आप सब लोगों का स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं interpretation of statutes में Doctrine of Harmonious Construction के बारे में, जिसे हिंदी में कहते हैं सामंजस्यपूर्ण अर्थान्वयन। ये प्राइमरी रूल है और इसे rule of avoidance conflict के नाम से भी जानते हैं। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे इसके मीनिंग को, ऑब्जेक्ट को, कहाँ एप्लीकेबल होता है ये Doctrine, इसका प्रिंसिपल क्या है और केस लॉ के थ्रू समझेंगे कि आखिर ये Doctrine कहता क्या है। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो भाई समझते हैं इसके नाम से हार्मन, harmonious construction, यानी कि हार्मनी बनाने की बात कर रहा है ये Doctrine। इसका मीनिंग भी यही है कि जब किसी प्रोविज़न में या किसी स्टेट्यूट में क्या होता है, दो या दो से ज़्यादा provisions के बीच में कई बार conflict हो जाता है, यानी कि एक प्रोविज़न कहता है हाँ तो दूसरा प्रोविज़न किसी काम को करने के लिए ना कहता है, तो उस conflict की सिचुएशन में जब हार्मनी बनाई जाती है दो स्टेट्यूट या दो provisions के बीच में, तो वो किसकी हेल्प से होता है, Doctrine of Harmonious Construction की हेल्प से। बात करते हैं इसके ऑब्जेक्ट की, तो इसका ऑब्जेक्ट भी यही है कि conflict को अवॉइड करे, इसीलिए इसका दूसरा नाम, इस Doctrine का दूसरा नाम rule of avoidance conflict भी है। उसके बाद बात करते हैं एप्लीकेबिलिटी। तो जहाँ पर दो provisions के या दो statutes के या किसी दो वर्ड के बीच में conflict हो जाता है, उस कंडीशन में ये Doctrine यूज़ किया जाता है। अच्छा, इसको यूज़ करने का एक तरीका और है कि आप पूरे स्टेट्यूट को जो है रीड करो, पढ़ो। How to apply, तो दो तरीके बताए जाते हैं। पहला, अगर हार्मनी बनानी है किसी दो provisions के बीच में किसी स्टेट्यूट की, तो आप हार्मनी बनाओगे। एन एग्जाम्पल, एक ए नाम का बच्चा है जिसे पढ़ना पसंद है और दूसरा बी नाम का बच्चा है जिसे कि खेलना पसंद है। तो अब क्या करना पड़ेगा, हार्मनी बनानी होगी, क्योंकि ना तो हमेशा पढ़ते रहना ही एक तरीके से बच्चा क्या होगा, बोर हो जाएगा, और ना ही हमेशा खेलना ही सही है। तो दोनों हार्मनी बनानी चाहिए, यानी पढ़ना भी चाहिए और खेलना भी चाहिए। दूसरी बात यह है कि या तो पॉसिबल हो किसी स्टेट्यूट में या किसी प्रोविज़न में हार्मनी बनाना तो ठीक है, बट अगर कई बार ऐसी कंडीशन आती है कि हार्मनी बन नहीं पाती किसी स्टेट्यूट में या किसी प्रोविज़न में, तब उस कंडीशन में क्या करना होता है, जो प्रोविज़न बाद में इनेक्ट हुआ है या अमेंड हुआ है, तो जो बाद में हुआ है उसे प्रिवेल कर लेती है कोर्ट। या दूसरा तरीका ये होता है कि जब कोई एक प्रोविज़न तो क्या होगा, जनरल होगा, और एक प्रोविज़न जो होगा स्पेसिफिक होगा, तो अकॉर्डिंग टू केस या अकॉर्डिंग टू इंटरप्रिटेट क्या होता है, स्पेसिफिक अगर किसी चीज़ को देखना है तो वहाँ पे स्पेसिफाइड तरीके से स्पेसिफिक जो रूल होगा या स्टेट्यूट होगा उसे प्रिवेल कर लिया जाएगा, या जनरल वाला जो होगा, जो भी होगा उस इंटरप्रिटेट करते टाइम पे ये चीज़ ध्यान में रखी जाएगी कि वो स्पेसिफिक है या जनरल स्टेट्यूट है, तो वो प्रिवेल होता है। उसके बाद एक केस आया था CIT versus Hindustan Bulk Carriers का केस। इसमें पांच प्रिंसिपल दिए थे, जिन प्रिंसिपल की मदद से हमें ये पता चलेगा कि ये मैं, ये जो Doctrine है हमारा कहाँ पे यूज होता है। पहला, कोर्ट क्या करेगा, अवॉइड करेगा head-on clash को, जहां पर दो वर्ड्स के बीच में क्लैश होगा या Statutes के बीच में क्लैश होगा, तो अब वहां पे कोर्ट क्या करेगी, अब, अ, जो क्लैश होगा, जो conflict होगा वेरियस provision के बीच में, उन दोनों के बीच में हार्मनी बनाएगी, वहां ये Doctrine यूज होगा। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने एक बात एक्सप्लेन की कि जहां पर कोई एनेक्टमेंट में दो provision ऐसे हैं जो एक दूसरे की क्या है, अ, हा, मतलब एक दूसरे के विरोधी हैं, तो उस कंडीशन में हार्मनी बनाई जाएगी। लेकिन हार्मनी बनाने के टाइम पे अगर पॉसिबल है तो हार्मनी बनाई जाएगी, अगर पॉसिबल नहीं है तो ऐसा नहीं होगा कि एक provision को आप प्रिवील करके, अ, जो अनदर या जो सेकंड, अ, provision होगा जिसके बीच में ये हार्मनी बनाई जा रही है कि उसका बिल्कुल आप मतलब ख़त्म कर दो, ये भी नहीं करोगे। तो एक सेक्शन को तो प्रिवील करोगे, लेकिन ऐसे नहीं कि दूसरा सेक्शन जो है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाए। केस लॉ में और अच्छे से डिटेल में समझ में आएगा। दूसरी बात ये कही, सॉरी तीसरी बात ये कही कि कोर्ट को ये ध्यान में रखना है इंटरप्रिटेट करते हुए किसी भी provision में ना तो वो उसको इस तरीके से रिड्यूस करे, ना वो उसको एक तरीके से यूजलेस या डेड ना कर दे। यानी हार्मनी बनाते टाइम ये ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है कि दोनों ही provision जिनके बीच में conflict है और जिनके बीच में कोर्ट हार्मनी बनाना चाहता है, ऐसा ना कर दे कि एक सेक्शन या एक provision तो उसको प्रिवील कर दे और दूसरे को बिल्कुल उसका अर्थ ही ना रहे या उसे एक तरीके से डेड घोषित कर दे, ऐसा नहीं करेगा कोर्ट। पांचवी और आखिरी बात, हार्मनी बनाते हुए ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि जो provision या जो स्टेट्यूटरी provision को, अ, के बीच में जो हार्मनी बन रही है, तो ऐसा ना हो कि जो अनदर हो उसको डेस्ट्रॉय कर दे, तो कम्प्लीटली डेस्ट्रॉय नहीं करना है। दूसरी बात ये, एक ही सेक्शन को ये नहीं है कि आप प्रिवील कर दो और दूसरे वाले को मतलब एक तरीके से यूजलेस कर दो। केस लॉ की मदद से समझते हैं। केस आया राजकृष्णा वर्सेस विनोद, 1954 का ये केस है। इस केस में क्या हुआ था, दो provision थे रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 में। इसमें क्या हुआ, इन दो provision में conflict आया। कौन से दो provision है, सेक्शन 33 और सेक्शन 123। पहला सेक्शन ये बात कहता था कि जो गवर्नमेंट सर्वेंट है वो नॉमिनेट कर सकता है इलेक्शन में खड़े हुए पर्सन को, यानी कि गवर्नमेंट सर्वेंट को ये पावर है कि वो नॉमिनेट कर सकता है। और दूसरा सेक्शन जो था 123, वो ये कहता था कि जो गवर्नमेंट सर्वेंट है वो किसी कैंडिडेट को, यानी कि इलेक्शन में अगर कोई कैंडिडेट खड़ा है उसको सिर्फ और सिर्फ वोट दे सकता है और कोई हेल्प वो नहीं कर सकता।
तो पहले में तो उसने नॉमिनेट करने की बात भी कह दी और वन थर्टी थ्री ट्वेंटी थ्री जो सेक्शन है वो बात क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि सिर्फ वोट कर सकता है, बाकी अदर हेल्प नहीं कर सकता। तो ये एक दूसरे के conflict हुए। इस बात पे सुप्रीम कोर्ट ने ये चीज़ कही कि जो गवर्नमेंट सर्वेंट होगा वो सिर्फ वोट तो कर सकता है बट नॉमिनेट भी कर सकता है। और नॉमिनेट करने के बाद जब कोई कैंडिडेट इस केस में जीत गया था तो ऐसा तो उन्होंने बोला था कि भाई ये जीत जो है ये तो गलत तरीके से है, तब कोर्ट ने ये बात हेल्ड की कि जो गवर्नमेंट सर्वेंट है वो सिर्फ नॉमिनेट तक की पावर रखता है, उसके अलावा कोई अदर हेल्प किसी भी कैंडिडेट की गवर्नमेंट सर्वेंट नहीं कर सकेगा। ये बात इस केस में कही। तो होप्स हो कि doctrine of harmonious construction आपको समझ में आया होगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को harmonious construction ठीक समझ में आ जाए। और, और भी लॉ से रिलेटेड जो वीडियो है वो आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे, तो इसके लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना। Thank you so much.